सो हेलो दोस्तों, आज की इस video में आपको एकदम new style happy birthday status video edit करना सिखाने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पर इस वाली video का प्रीव्यू देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले ताकि जब भी हमारी कोई नई video आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए सबसे पहले आज के video का हम प्रीव्यू देख लेते हैं कि आज हम किस तरीके की trending birthday status video edit करना सीखने वाले हैं।
Happy birthday to you. Happy birthday to you. वो ढेर सारा लव you से मेरे यार ने।
हैप्पी बर्थडे आया आज मेरे यार का।
तो दोस्तों इस तरह की Birthday status video edit करने के लिए आपको Alight Motion Application को ओपन कर देना है, फिर प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर नाइन इंटू सिक्सटीन वाला एक नया प्रोजेक्ट ओपन कर देना है। अब यहाँ पर प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, मीडिया पे जाना है और जो भी फोटो आप बैकग्राउंड में रखना चाहते हैं उस वाली फ़ोटो को यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो कोई भी फोटो जो भी आप बैकग्राउंड में रखना चाहते हैं उस वाले फोटो को सिलेक्ट कीजिए। फोटो को ऐड करने के बाद यहाँ पे इफेक्ट पे जाइए, ऐड इफेक्ट पे जाइए और यहाँ पर डेसोलेशन रैप पे जाइए। यहाँ पे आने के बाद यहाँ से आपको नीचे आ जाना है टाइल्स पे और स्टैंडर्ड सेटिंग रख देना है। और इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है, फिर यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, स्केल ऑप्शन पे जाना है और फोटो के स्केल को आपको कम करना है और इतना कम करना है कि फोटो की चार लेयर आपको दिखाई दे। ठीक है, यहाँ पे चार लेयर हो जाए उसके बाद पोजीशन के ऑप्शन पे जाइए और अच्छे से चार लेयर को इस तरह से फ्रेम में सेट कीजिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए चार लेयर आपको दिखाई दे रही होगी, इसी तरह से आपने ऐड कर लेना है। ठीक है, अब आपसे बैक आ जाना है, बैक आने को फिर से बैक आइए, प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको शेप पे जाना है, स्क्वायर वाला शेप लेना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, स्केल के ऑप्शन पे जाना है और आपको स्केल को बढ़ा के इस वाले स्केल को पूरे फ्रेम में अच्छे से सेट कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है, कलर के ऑप्शन पे जाना है, ब्लैक कलर को सिलेक्ट करना है। यहाँ से बैक आके ब्लेंडिंग आप ओपासिटी पे जाना है और इसकी ओपासिटी को आपको कम कर देना है। ठीक है, आपके पीछे की जो फोटो है हल्की सी दिखाई दे इतना आपने इसका ओपासिटी रखना है। ठीक है, आपको अपनी फोटो के हिसाब से आप यहाँ पे इसको आप रख सकते हो। यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर इस वाले video को आगे बनाने के लिए आपको मेरे कुछ materials और साथ ही XML Preset की जरूरत पड़ेगी। तो मैंने सारे materials और XML Preset को पूरा एक फोल्डर बना के दिया हुआ है, उसको डाउनलोड करने के लिए आपको मेरे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ऑल materials लिखा है उसके जो लिंक है वहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप उस वाले लिंक पर क्लिक करोगे वहाँ पर एक गूगल सर्च का पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेगा। आर्टिकल का टाइटल है how to make money online while studying it's real tech friend. यहाँ पर इस वाले आर्टिकल के टाइटल को आप देख लीजिए, आपको इस वाले आर्टिकल को ढूंढना है। वैसे फर्स्ट नंबर पे ही मिलेगा, अगर फर्स्ट नंबर पे नहीं है तो यहाँ से पेज को नीचे स्क्रॉल करके ढूंढ लीजिएगा, आपको इसी पेज पे मिल जाएगा। और इस वाले आर्टिकल के अंदर मैंने इस वाले video से रिलेटेड सारे materials दिए हुए हैं। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे इसका आप लोगो भी देख लीजिए साइट का और ये वाला आर्टिकल का टाइटल आप देख लीजिए। इस वाले आर्टिकल को आप अच्छे से देखिए, आपको कहीं पर भी वो materials आपको मिल जाएगी आर्टिकल के अंदर। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद आपको बैक आ जाना है Alight Motion में, फिर यहाँ पे प्लस के एंगल में जाके मीडिया पे जाके सबसे पहले जो मैंने एक रेड कलर की जो शेडो इमेज दी है उस वाले शेडो इमेज को यहाँ पर आपने ऐड कर लेना है।
तो रेड शेडो इमेज को यहाँ पे ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद ब्लेंडिंग ओपेसिटी पे जाइए, लाइटन पे जाइए और स्क्रीन कर लीजिए। यहाँ से बैक आ जाइए, फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे रहना है, ले प्लस के आइकन पे जाके मीडिया पे जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने जो पार्टिकल्स वीडियो दिया है उस वाले पार्टिकल वीडियो को यहाँ पर आपने ऐड कर देना है। तो इस वाले पार्टिकल वीडियो को आप ऐड कीजिए। ऐड करने पर पार्टिकल वीडियो लेयर पे आपने क्लिक कर देना है, ले ब्लेंडिंग ओपेसिटी पे जाना है, यहाँ पर भी लाइटन पे जाके स्क्रीन कर देना है। अब यहाँ से बैक आ जाइए, फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है, प्लस के आइकन पे क्लिक करके मीडिया पे जाके मैंने एक लिरिक्स वीडियो दिया है जो हैप्पी बर्थडे का सॉन्ग के साथ मैंने दिया हुआ है, उस वाले सॉन्ग वाली वीडियो को यहाँ पर आपने ऐड कर देना है। तो इस वाले वीडियो को ऐड कीजिए और यहाँ पर इस वाले वीडियो में भी सेम प्रोसेस करेंगे, लेयर पे जाएंगे, ब्लेंडिंग ओपेसिटी पे जाएंगे, लाइटन पे जाएंगे और स्क्रीन कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो लिरिक्स वीडियो है वो जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ पर आपने आना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए जहाँ पे ये वीडियो खत्म होगा वहाँ पे आपको आ जाना है, जो कि 22 सेकंड के आसपास होगा। वहाँ पे जाने के बाद जो पार्टिकल वीडियो वहाँ से इसको कट कर लीजिए। उसके बाद बाकी के जो तीनों लेयर है इन सभी लेयर को इसके साथ आप इस तरह से मिला दीजिए, ठीक है। लेयर पे क्लिक कीजिए, इस वाले बटन पे क्लिक कीजिए, इस तरीके से आपको सभी लेयर को मिला देना है। इसके बाद आपको फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है। आपको जो भी फोटो आपने बैकग्राउंड में ऐड की उस वाले फोटो लेयर पे क्लिक कर देना है। फोटो लेयर पे क्लिक करने के बाद इफेक्ट पे जाना है, यहाँ पे जो टाइल्स ऐड किया वहाँ पे जाना है, ऑफसेट पे जाना है, प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना, यहाँ पे प्लस आइकन ऐड हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आपको आगे आ जाना है फोटो के एंड वाले पॉइंट पे। अब ऑफसेट पे जाके एज को आपको बढ़ा देना है, ठीक है। 4500 के आसपास इसको आप बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो 4500 के आसपास इसको बढ़ा दीजिए। इसके बाद आपकी जो भी फोटो ऐड की होगी उसमें ये वाला इफेक्ट लग जाएगा, ओके। तो यहाँ से हम बैक आएंगे। तो इसके साथ दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए कुछ इफेक्ट लग चुका है फोटो के अंदर, ठीक है। यहाँ पे स्क्रॉलिंग का इफेक्ट लग चुका है। अब दोस्तों यहाँ से आपको आगे आना है और कुछ 11 सेकंड के तक आपको आगे आना है। जो ये लिखा हुआ है हैप्पी बर्थडे वाला वो 11 सेकंड के आसपास खत्म होगा, वहाँ तक आपको आगे आ जाना है, ओके। तो यहाँ पे देखिए कुछ 11 सेकंड और 15 पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर ये खत्म हो रहा है मेरे में, आपको देख लेना आपका कहाँ पे खत्म होता है वहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आ जाइए, आने के बाद फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, मीडिया पे जाइए और एक मैंने हैप्पी बर्थडे का पीएनजी दिया हुआ है, उस वाले पीएनजी को आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। इसको ऐड कीजिए, मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाइए और इसको यहाँ पे नीचे की तरफ पोजीशन में सेट कर दीजिए, ओके। यहाँ से सेट कर लीजिए, यहाँ से बैक आइए, इसको आप प्ले कीजिए। प्ले करने के बाद दोस्तों अब दो यहाँ पे देखिए आप आगे आओगे तो 17 सेकंड के आसपास एक और नीचे लिखा हुआ लिरिक्स आएगा, ठीक है। ये देखिए 17 के सेकंड के बाद आ चुका है। तो जहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम आगे आएंगे, जहाँ से ये स्टार्ट होता है वहाँ पे 17 पॉइंट कुछ यहाँ पे 10 के आसपास आप आ जाइए। इसके बाद जो आपने पीएनजी ऐड की उस पीएनजी को यहाँ तक आप बढ़ा दीजिए, पीएनजी लेयर पे क्लिक कीजिए और इस वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए, तो ये वाली पीएनजी यहाँ तक आ जाएगी, ओके। यहाँ तक ही आपको इसको रखना है, इसके आगे हमारा लिखा हुआ आएगा। अब आपको फिर से यहाँ से आगे आ जाना है। अब दूसरे जो बीच में जो फोटो आ रही थी और जो चेंज हो रही थी फोटो, वो इफेक्ट हमने यहाँ पे ऐड करना है। तो उसके लिए आपको मेरे XML Preset की जरूरत पड़ेगी, जो कि मैंने जो आर्टिकल आपको बताया था स्टार्ट में, उस वाले आर्टिकल के अंदर मैंने सारे मटेरियल्स के साथ दिया हुआ है। उस वाले XML Preset को आपको अपने Alight Motion में इंपोर्ट कर देना है। अगर आपको इंपोर्ट करना नहीं आता है तो कैसे इंपोर्ट करता है उसका आपको अलग से वीडियो मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, how to import XML preset in Alight Motion, उस वाले वीडियो को आप देख लीजिए और इम्पोर्ट कर लीजिए। जैसे आप उस वाले XML Preset को इंपोर्ट करोगे वो यहाँ से आप बैक आओगे और यहाँ पर अगर आप प्रोजेक्ट्स पे जाओगे तो फर्स्ट नंबर पे वाला प्रोजेक्ट आ चुका होगा जिसका टाइटल होगा real tech friend birthday XML, ठीक है। ये वाला आपको फर्स्ट नंबर पे मिलेगा, तो इसको आप यहाँ पे होगा, ठीक है। तो इसमें आप जाना है, इसमें जैसे आप जाओगे यहाँ पर आपको एक लेयर मिलेगी, इस वाले लेयर पे जाना है और लेयर पे आके यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके कॉपी लेयर इंक्लूडेड स्टाइल जो लिखा है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको आप बैक कॉपी लेयर करके आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अपना फिर से एडिटिंग वाले प्रोजेक्ट पे जाइए। यहाँ पे आने के बाद जहाँ से हमने पीएनजी ऐड की बर्थडे वाली, ठीक है, ये वाली पीएनजी जहाँ पे हमने ऐड की वहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद जो प्लस का आइकन बना है वहाँ पे क्लिक कर देना है और जो लेयर आपने कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट लेयर कर देना है। जैसे पेस्ट लेयर करोगे ये इस तरीके से आ जाएगा। ओके, यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से ये आ जाएगा। अब दोस्तों फिर से क्लिक कीजिए, प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, डुप्लीकेट लेयर बना लीजिए और इस लेयर को यहाँ से आप आगे की तरफ लेके आइए। ओके, तो इसको हमें इसके बाद दूसरे लेयर पे हमने सेट कर देना है। यहाँ पे सेट करने के बाद इसकी साइज को थोड़ा सा कम करना है, ठीक है। इसको सेम इतने इतना ही नहीं रखना है क्योंकि हमारे बीट मार्क के साथ, गाने के बीट के साथ हमको मिलाना है। तो क्या करना है, यहाँ से जितने भी पॉइंट है देखिए आपको देख लेना एंड में जाना है, इसके एंड में जितने भी पॉइंट है, ठीक है, देखिए चौदह पॉइंट चार है तो यहाँ से आपको चार पॉइंट को कम करना है। आपके जितने भी है उसमें से चार कम कर लीजिए, टाइम पे जाइए और इस वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए तो ये छोटा हो जाएगा। ओके, इसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, इसका डुप्लीकेट लेयर बनाएंगे, इस वाले लेयर को ऐसे हम आगे लेके आ जाएंगे। इसी तरीके से अब वीडियो जितना भी बाकी है सभी में आपको इसका डुप्लीकेट बना के आगे लेके आपको जितनी भी वीडियो बाकी सभी में आपको इसको इस तरह से आगे लेके जाना है डुप्लीकेट करते करते, ठीक है। इसके बाद फोटो हम चेंज करेंगे, फोटो कैसे चेंज करना है वो मैं आपको बताऊंगा आगे। उससे पहले इसको मैं पूरे वीडियो में इस तरीके से डुप्लीकेट करके आगे तक ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप भी इतना काम कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरी वीडियो में इस तरीके से डुप्लीकेट करके सभी लेयर यहाँ पे ऐड कर लिए है। अब दोस्तों फोटो को चेंज करना है, तो फोटो को चेंज करना बहुत ही सिंपल है। आपको अब देखिए सभी में जितने भी लेयर हमने ऐड किए सभी में आपको एक ही प्रोसेस से चेंज करना है, ठीक है। मैं किसी एक में आपको चेंज करके दिखा दूंगा, आपको उसी तरीके से जितने भी लेयर हमने बनाए हैं सभी में आपको सेम वही प्रोसेस करके फोटो को चेंज करना है। तो चेंज करने के लिए आप लेयर पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे लेयर पर आप क्लिक कर लीजिए। ओके, या जितने भी हैं सभी आपको सेम ही प्रोसेस करना है। तो पहले वाले में आप देख लीजिए, उसके बाद बाकी में सब में कर लीजिए। तो लेयर पे क्लिक कीजिए, एडिट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे एडिट ग्रुप पे, उसके बाद यहाँ पे दो और ग्रुप आएंगे। तो इस वाले ग्रुप में से किसी एक ग्रुप पे आपको जाना है पहले, तो दोनों में आपको चेंज करना होगा। तो पहले पहले वाले ग्रुप पे जाइए, एडिट ग्रुप पे जाइए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक फोटो मिलेगी, फोटो पे क्लिक कर देना है। ओके, फोटो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कलर पे जाना है। कलर पे जाओगे तो यहाँ पे एक और लेयर आपको देखने को मिलेगी, इस वाले लेयर पे आपने क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी के जितने भी फोटो होंगे सभी फोटो यहाँ पर आपको दिखाएंगे देंगे। उसके बाद दोस्तों ऊपर जाओ तो ऊपर जो ऑल लिखा है वहाँ पर जाके आप किसी फोल्डर को भी आप चूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से जो भी फोटो आपको चाहिए उस वाले फोटो को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से आप स्क्रॉल कीजिए, जो भी फोटो चाहिए उस वाले फोटो को यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिए। फोटो पर क्लिक करोगे फोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद ऊपर प्लस का आइकन बना है वहाँ पर आपने क्लिक कर देना है तो फोटो यहाँ पर ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब फोटो अगर अच्छे से नहीं आई है, ठीक है, तो उसको कैसे ठीक करना है वो मैं दिखा रहा था। यहाँ से बैक आएंगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, स्केल के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे देखिए इस पर क्लिक करोगे तो अगर ये देखिए अगर एक लाइन है तो इस पर क्लिक करें दो अलग अलग लाइन हो जाएगी। अब दोनों लाइन से इस तरह से आप फोटो को अच्छे से आप सेट कर सकते हो फ्रेम के अंदर, ठीक है। छोटा बड़ा आप यहाँ से आप कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको फोटो से अच्छे सेट कर सेट कर देना, फिर बैक आ जाना है।
यहाँ से एक बार फिर से बैक आइए। अब दूसरा जो ग्रुप है वहाँ पे जाना है, ठीक है। दूसरी फोटो को हम चेंज करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, एडिट ग्रुप पे जाएंगे, यहाँ पे फिर से फोटो मिलेगी, यहाँ पे जाना है, कलर पे जाना है और इस वाले लेयर पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों दूसरी जो भी फोटो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं उस वाले फोटो को आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, फोटो को सिलेक्ट कीजिए, प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए और फोटो अगर अच्छे से नहीं आए तो सेम प्रोसेस करेंगे। यहाँ से आपको बैक आ जाना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, स्केल के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर दोनों लाइन से आपको अच्छे से फोटो को फ्रेम में सेट कर देना है। ओके, तो ये काम हमने कर लिया। इस तरीके से आप फोटो को चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे पहला जो ग्रुप है, मतलब कि जो पहली लेयर है उसका काम हमने कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ से बैक आएंगे, हमारी फर्स्ट जो लेयर थी उसमें काम हमने कर लिया है। इसी तरीके से बाकी के जितनी भी लेयर है आपको देखिए इसमें प्ले करके आपको दिखा रहा था फोटो यहाँ पे चेंज हो चुकी है। तो इस तरीके से बाकी के जितने भी लेयर बचे हैं आपको सेम प्रोसेस करना है। यहाँ पे जाएंगे, एडिट ग्रुप पे जाएंगे, फिर से यहाँ पे दो ग्रुप आएंगे, फिर से ग्रुप पे जाएंगे, एडिट ग्रुप पे जाएंगे और यहाँ पर आपको फोटो मिलेगी, फोटो पे क्लिक करके कलर पे जाना है, इस वाले लेयर पे क्लिक कर देना है और जो भी फोटो आपको चाहिए उस वाले फोटो को यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर लेना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, प्लस के आइकन पे क्लिक करोगे फोटो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ओके, इसी तरीके से आपने दूसरे ग्रुप में भी सेम आपको यही जो, ठीक है, आपको एक लाइन में दो ग्रुप मिलेंगे, यही दूसरा वाला, यहाँ पे जाएंगे, एडिट ग्रुप पे जाइए और यहाँ पे फोटो पे जाइए और कलर पे जाइए और लेयर पे जाके फ़ोटो को चेंज कर लीजिए। सेम यही प्रोसेस आपने जितनी भी लेयर आपने अपने वीडियो में ऐड किए होंगे सभी में आपको इसी तरीके से अलग अलग फ़ोटो का आपने ऐड कर लेना है। ओके, जैसे ऐड करोगे आपकी वीडियो पूरी कंप्लीट बन जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको दो ग्रुप में दिखा दिया, दोनों में मैंने चेंज कर लिया है। इसके बाद वाले बाकी जितने बचे आपने अपने हिसाब से कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सब में करने जाता हूँ वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आपको अपने हिसाब से जितने भी ग्रुप आपने ऐड किए सभी में आपको दो दो अलग अलग फोटो आपने ऐड कर लेना है। उसके बाद वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा आपको प्रीव्यू देखा रहता कुछ इस तरीके से आपकी वीडियो बनके तैयार हो जाएगी। ओके, तो जैसे ये वाला आएगा आपके इस तरीके से फोटोज़ भी सभी आ जाएंगे। जैसे इस तरीके से वीडियो बनकर तैयार होता है आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। ओके, जैसे वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।